नमस्कार दोस्तो मैं विरेंदर सिंग आपकी सेवा में एक बार फिर हाजर हूँ दोस्तो आज 5 जुलाई दिन सोवार जानते हैं मंडी में आज के फल और सबजियों के भाव दोस्तो बात करते हैं धनिया की जो धनिया नासिक महाराष्ट का आता है जो कहते हैं कि एसी गाडियों में आता है बिल्कुल हरा ठंडा धनिया जो अच्छे वाला धनिया है इसमें इसका भावायाज का 60 रुपे 65 रुपे किलो और जो इसी में बात करते हैं थोड़े हलके की जडवो आपको 40 रुपे किलो तक मिल जाएगा हैं कि यह दहन्या है हरियाने का जियाने का लोकल आश्वास का धन्या है इसका भौाव है अज़ा का 40 रुपे 45 रुपे किलो और जो यह नासिक का छोटी-छोटी गठ़डी में बांद कराता है A nous का भाव है फैंसेट रुपे किलो 70 रुपे किल्यों तक होल सेल में दोस्तो बात करते हैं हरी मिर्ची में आज मंडी में थोड़ा सा भाव जादा है हरी मिर्ची में जो low से low quality मिर्ची लो गहीं आप जिसमें डाग होता है यह पीले वाली Pepsi वाली ये भी आपको 25 रुपे 25 रुपे किलो मिलेगी इसमें कम से कम आपको एक बोरी लेनी पड़ेगी 25 रुपे किलो से लेकर और मंडी में आजoner का भाव ठोक रेट में जो सुबह भी का ठोक रेट में आज वो आपको 40-45 रुपे किलो तक मिर्ची भी की ये है जिसमें थोड़ी थोड़ी लाल भी निकलती है पीली भी इसका भाव है 20-25 रुपे और जो बात करते हैं सूपर क्वाल्टी की ये वाली इसका भाव है आज का 45 रुपे 50 रुपे जैसी मिर्ची वैसा भाव दोस्तो अब तो मंडी में बहुत कम मिर्ची रहागी अब तो भाव थोड़ा जादा है पर वैसे इसका में प्राइज अच्छी मिर्ची का भाव आज का रहा 40-45 रुपे 50 रुपे किलो तक आपको 25 रुपे से लेकर 50 रुपे किलो तक मिर्ची भी की और जो इसी में बात करते हैं अचारी मिर्च की अचारी मिर्च भी आज थोड़ा भाव ठीक है इसका भाव आज का 25 रुपे 26 रुपे किलो तो दोस्तों बात करते हैं रतालू की रतालू कचालू बोलते हैं जिसको इसका भाव आज का 17-18 रुपे किलो और जो बात करते हैं चचरिंडे की चचरिंडे क आज मंटी में भाव कम हो गया चचरिंडा आज नॉरमल जो वीस इस रुपे भीकता था आज वो है舉 15-16 रूपे किलो चचरिंडा लंबे वाला अचछा इने दों । बात करते हैं हरी भैंगनी की हरी भैंगनी का आज का भाव है 17-18 रुपे किलो हरी भैंगनी लंबे वाली अच्छी दोस्तों बात करते हैं करेले की जो करेला अच्छे वाला करेला है जो बोरी में मिल जाएगा आपको वो मिलेगा 18 रुपे किलो और जो मिलेगा पन्नी में काली तोरी उसको बोलते हैं जिस तोरी में लाइने होती हैं तोरी में उसको बोलते हैं काली तोरी जैसे यह है और जिसमें जो प्लेन होती है जो रोज दखाता हूँ आपको वो होती है घिया तोरी उसका रेट बाद में बताऊंगा इसको बोलते हैं काली तोरी इसका रेट है 10 रुपे 12 रुपे किलो ताली तोरी दोस्तों बात करते हैं सिमला मिर्च की जो सिमला मिर्च हर्याने की मोठे अच्छे वाली करनाल रादोर लाडवा की इधर की आती है शाबाद की जो वो है जो मोठे वाली अच्छी मिर्च है उसका भाव है आज का 25 रुपे और जो इसी में आप ऐसी मिर्ची लोगे उसका भाव है 20 रुपे अच्छी मिर्ची का आज भाव 20 रुपे से लेकर 25 रुपे कि लो सिमिला मिर्च होल सेल प्राई इसमें भी कम से कम आपको एक पढ़नी तो लेनी पड़ेगी दोस्तो बात करते हैं अब लेमन गरास की जो लेमन गरास कूट कर चाई में काम आता है उसका भाव है आज गा 30-35 रुपे किलो होल सेल प्राई 30-35 रुपे किलो मिलेगा आपको दोस्तों बात करते हैं मटर की और फ्रांस बीन की जो मटर और फ्रांस बीन है वो मंडी में सुबह ही थोड़ा जल्दी बिग गई आ थोड़ा सा भाव में मटर के तेजी थी फ्रांस बीन का भी भाव ठीक है तो जानते हैं यहां के आरती से इसका भाव हाँ जी सर जी तो आज माटर के भाव में और इसके फ्रांस बीन के भाव में कैसा भाव रहा जी आज बता ना ज्याद दोस्तों बात करते हैं हम खीरे की जो खीरे का भाव है जो इस तरह का खीरा मिलेगा गाड़ी से वो मिलेगा आपको 20 रुपे और इसी में अच्छे वाला टोप कलास का जो ग्रीन रंग का खीरा मिलेगा आपको 25 रुपे 20 रुपे से लेकर 25 रुपे किलो खीरा दोस्तों ये खीरा इंदोर मध्या परदेश से आता है इसमें भी आपको कम से कम एक पनी लेनी पड़ेगी दोस्तों बात करते हैं घीया की घीया में अब जो सुबह में तो अच्छे वाली घीया थी वो तो भी कि 300 रुपे की पनी और अब जो है घीया का भाव है ये है पनी अब 200 रुपे की 220 रुपे की इसमें वजन होता है 30 किलो इसमें भी आपको कम से कम एक पनी लेनी किलो की पन्नी का वजन है 200 रुपे 220 रुपे एक पन्नी का वजन ये मिलेगी आपको 30 किलो घिया इसमें दोस्तों बात करते हैं भिंडी की भिंडी अच्छे वाली भिंडी मिलेगी आपको 16 रुपे किलो 17 रुपे किलो होल सेल प्राइज में इसमें भी आपको कम से कम एक पन् चोटा वेला बैंगन में दोस्तों बात करते हैं गवार फली कीदे दिल्स हाइब्री ए अच्छे वाली हर्य रंकिक गवार फली है और जो देशे वाली गवार फली है उसका आज का भाव है बीस रुपे किलो देसे वाली गवार पली 20 रुपे किलो और जो हाइब्रेड ये मिलेगी 25 रुपे किलो दोस्तों बात करते हैं ककोडा की जो कोडा क्रेटों में आता है ये इसका भाव है आज का 25 रुपे किलो इसमें भी आपको कम से कम एक क्रेट लेनी पड़ेगी ककोडा इसको ककोडा बोलते हैं ककोडा का भाव है 25 रुपे किलो होलसेल प्राइज इसकी क्रेट में वजन होता है 25 किलो दोस्तो बात करते हैं कुंद्रू की जो परमल का छोटा भाई कुंद्रू होता है इसका भाव है जो आपको गाड़ी में से मिलेगा इसका भाव है आज का 20 रुपे किलो होल सेल प्राइज 20 रुपे किलो कुंद्रू अब बात करते हैं दोस्तों हरे वाले मोटे बेंगन की हरे वाला जो मोटा बेंगन है इस तरह है कावे मिलेगा आपको 20 रुपे किलो 22 रुपे किलो हरे वाला मोटा बेंगन दोस्तों बात करते हैं परमल की परमल का आज का थोक का भाव है ठारा रुपे किलो, बीस रुपे किलो, गाड़ी में से जैसा परमलोग है, ठारा रुपे किलो, बीस रुपे किलो, इसमें भी कम से कम आपको एक बोरी लेनी पड़ेगी, दोस्तों बात करते हैं चुकंदर की, चुकंदर में छोटे वाला चुकंदर हो, आपको दस रुपे क चुकंदर वो आपको 20 रुपे किलो तक मिलेगा, 10 रुपे से लेकर 20 रुपे किलो मिलेगा आपको चुकंदर होलसेल प्राइज गाड़ी से, इसमें भी कम से कम आपको एक बोरी लेनी पड़ेगी होलसेल में, दोस्तो बात करते हैं ड्रम श्टिक की, जिसकी सबजी बनती है, इसका भाव है आज का 30 रुपे किलो, 35 रुपे किलो ड्रम श्टिक, दोस्तो इसी में बात करते हैं, ड्रम श्टिक जो हरे वाली ड्रम श्टिक है, इसका भाव है आज का 50 रुपे 55 रुपे, जो हरी मिलेगी आपको वो 50-55 रुपे, इसमें भी कम से कम आपको एक बोरा लेन होता है एक बोरे में इसका वजन है जी 45 किलो जो पीछे दखाई वो थी 30-35 रुपे उसका थोड़ा रंग फेट होता है वाइट रंग का वो 30-35 रुपे जो बिल्कुल गरीन रंग की मिलेगी यह मिलेगी आपको 50 रुपे 55 रुपे किलो दोस्तों बात करते हैं घिया तोरी की जो घिया तोरी प्लेन वाली घिया तोरी होती है इसका भाव है आज का अच्छे वाली घिया तोरी गाड़ी से मिलेगी आपको ये जो मोटे वाली है ये मिलेगी 5 रुपे 6 रुपे किलो जो अच्छे वाली मिलेगी आपको वो मिलेगी इस साइज की छोटे वाली प्लेन घहातोरी 12 रुपे किलो 12 रुपे किलो आपको गाड़ी से छाट कर मिलेगी घहातोरी दोस्तों बात करते हैं अर्भी की जो अर्भी मद्या प्रदेश खंडवा की अच्छी अर्भी है उसका भावा आज का ठारा रुपे किलो अर्भी ठारा रुपे और जो इसी में बात करते हैं भर्वा सागर भर्वा सागर कहां पर आजी है ये भी भरवा सागर की जो अर्भी है इसका भाव है 25 रुपे किलो दोस्तों इसी में बात करते हैं देसी वाले आंब की जो देसी वाला आंब है ये है इसका भाव अचारी आंब देसी वाला कच्छा 14 रुपे किलो और इसी में जो थोड़ा हाँ छोटे साइज का मिलेगा यह 12 रुपे किलो यह मोटे वाला अचारी यह 14 रुपे किलो इसमें भी कम से कम आपको एक क्रेट लेनी पड़ेगी यह है जीमिकंद जीमिकंद कहा काता है सर जी यह आंदरा प्रदेश काता है जानते हैं सर से आज इसका भावाव दोस्तों बात करते हैं केले की जो अच्छे वाला मोटा केला मिले गए यह मिलेगा आपको इसमें जो थोड़ा छोटे साइज का केला वो मिलेगा पंदरा पंदरा पे किलो पंदरा पे सत्रा पे किलो केला दोस्तों बात करते हैं फूल गोबी की जो हिमाचल की फूल गोबी आज मंडी में 15-16 गाड़ी हैं आज इसका भाव है 400 पे से लेकर यह 400 पे से लेकर आपको 600 पे की टोकरी मिलेगी जैसी आप हो भी लोगे वैसा ही उसका भाव मिलेगा इसमें टोकरी में वजन होता है 22 किलो 22-23 किलो पत्ते समीत वजन मिलेगा आपको टोकरी में जो पत्ते तोड़कर हर टोकरी में आपको पत्ते तोड़कर 10-12 किलो गोबी मिलेगी इसमें भी दोस्तों आपको कम से कम एक टोकरी लेनी होती है एक लो दो लो सो लो जितनी मरजी लो इसका भावा आज का 400 रुपे से लेकर 600 रुपे एक टोकरी का भाव इसमें ऐसे गोबी निकलेगी जो पत्ते तोड़कर आपको 12 किलो के करीब गोबी मिलेगी दोस्तों बात करते हैं पत्ता गोबी की जो पत्ता गोबी जो ज़्यादा ही लो क्वाल्टी मिलेगी आपको ये मिलेगी आपको डेड़ सो दो सो रुपे बोरी से लेकर जो ऐसी गोबी मिलेगी आपको तीन सो रुपे की साड़े तीन सो रुपे की और जो इसी में आपको टो दोस्तों बात करते हैं मक्की की जो मक्की छली है जो संभल की मक्की है मदब संभल की आती है उसका भाव है पांच उर्पे और जो आती है मेरट की जो नई मक्की चली मेरट वाली मक्की का भाव है आज का छेर पे किलो यह जाते हैं जानते हैं यह कहा कि मेरट की मेरट की नई म तोनों में आपको एक क्रेट लेनी पड़ेगे वोलसेल में एक लो सो ले जो गोल वाला टमाटर उसका 500 पे जो लंबे वाला 500 पे वजन होता है इसमें 25-26 किलो प्लस होता है दोस्तों ये है हिमाचल का जो हिमाचल सुन्दरनगर का हाइब्री टमाटर ओडिसी में जो हिमाचल का सुन्दरनगर का टमाटर आता है पेटी में लंबे वाला हाइब्रीड ये भी लंबे वाला हाइब्रीड हिमाचल का और ये भी पेटी में हिमाचल का कि पूह कहते हैं intervened तीन सोगने एसमें तेरह किलो किसे फंदरह किलो बजन हता है पच्छी किलो का बज़ाना है वो साड़े 400 हिम सोना विगेगा और जैसा भी होता है मार्केट के उसार चलाए राजगर का हिम सोना वो क्या रेट भी देगा राजगर का हिम सोना 500 रुपे का जन्यवाज यह थे जी माचल के रेट आज के दोस्तों बात करते हैं जो सोलन बेल्ट का माल आता है इदर का सोलन का माल आता है इसका भाव है आजगा सड़े 500 रुपे हिम सोनने का जो अच्छा भाव है यह मिलेगा आपको सड़े 500 रुपे क्रेट इसमें भी 25 किलो से ओपर कम से कम 25 किलो 26 किलो टमाटर मिलेगा गोल वाला हिम सोना ये भी जो है इस दुकान पर आता है ये जो है ये सोलन क्या जो हिमाचल के माल बेचने वाले special आड़ती हैं यदि आप आना चाहें तो इन से contact करते सकते हैं ये यहां के आड़ती हैं ये इनका दुकान नंबर आड़रस ये हिमाचल के special टमाटर के टमाटर बेचने वाले हैं तो दोस्तों बहुत बात करते हैं प्याज की प्याज मंडी में आज फिर प्याज थोड़ा ज़ादा है क्योंकि आज खुलती मंडी सोवार के दिन प्याज जो मेडियम टोप क्लास क्वाल्टी ह टोप क्लास क्वाल्टी का भाव है आज का सड़े 800 रुपे से लेकर 900 रुपे आपको इसमें सड़े 800 रुपे के 900 रुपे के मिल जाएंगे ये सवा 900 रुपे और जो इसी में बात करते हैं जो पूने महराश्टर का अच्छे वाला सूखा बंपर प्याज है उसका भाव है स 900 रुपे मन सड़े 900 रुपे में आपको 40 किलो प्याज मिलें गे दोस्तों जो नासिक के देखो चार किसम के प्याज है इस दुकान पे 5 किसम के है सारे के सारे बंपर मोटे नासिक प्याज है इनका भाव है Catholic 800 रुपे से 900 रुपे मन दोस्तो बात करते हैं लो क्वाल्टी की जो लो क्वाल्टी में थोड़ी गोली है जो ज़्यादा अच्छी मोटी गोली वो आपको मिलेगी 600 रुपे और इसी में जो थोड़ी छोटे वाली गोली मिलेगी वो आपको मिलेगी 540 रुपे मन दोस्तों बात करते ह alternating medium प्याज, यह मिलेगा आपको 700 रुपे मन, यह medium दोस्तों बात करते हैं, पुना का जो मोटा सबसे bumper प्याज है, यह है वो पुना का मोटा bumper प्याज, इसका भाव है सड़े 900 रुपे मन ये आपको सड़े 900 रुपे में 40 किलो का प्याज मिलेगा कट्टे में जितना भी वजन हो 50 किलो हो 55 किलो 60 किलो ये आपको 900 रुपे में 40 किलो के हिसाब से मिलेगा और इसमें 7% एक्स्ट्रा कमिशन होती है प्याज में दोस्तो बात करते हैं अब राजस्थान के प्याज की जो राजस्थान का प्याज भी मोटा अच्छा बंपर प्याज है इसका भाव भी है 800-800 रपे ये है जोधपुर मतानिया राजस्थान का प्याज दोस्तों बात करते हैं अलू की जो अलू गोल वाला अलू मिलेगा आपको मीडिम क्लास का अच्छा अलू वो मिलेगा आपको पांसो रपे सड़े पांसो रपे की बोरी पचास किलो की और जो बात करते हैं इसमें चिप सोना की जो ये चिप सोना है इसका भाव है आज का 700 पे इसमें भी आपको 50 किलो अलू मिलेंगे दोस्तों अलू की ब्रैटी अलग-अलग मंडी में बहुत सारी अलू की ब्रैटी होती है जैसे यह अलू मोटे वाला लाल अलू लेंगे यह आपको 500-500 रुपे का कट्टा मिल जाएगा इसी में आप यदि गोली लोगे गोली का रेट आपको 400-300 रुपे जैसे यह है 300-300 का भी मिल जाएगा दोस्तों जो आपको सुबह में मिले गाए 311 नंबर दुकान पे यह आपको अलू मिलेगा यह पहाडी अलू इसमें यह सुबह सुबह बिग गया इसका भाव आज का था एक हजार रुपे जो हल्दवानी का अल के बाद आया यह हल्दवानी का अलू जो 50 किलो की बोरी मिलेगी आपको एक हजार रुपे की दोस्तों बात करते हैं जो पहाडी अलू होता है सिमला की तरफ का वो आज सुबह सुबह मंडी में बिग गया उनका कहना है कि आड़ती का भी इसमें भी कहीं ग्रेड होते हैं इ दोस्तों बात करते हैं निम्बू की निम्बू मंडी में निम्बू भी है पर उसी हिसाब से निम्बू की डिमांड भी है निम्बू की लाइव बोली भी चल रही है जानते हैं यहां के ओनर से इनका भाव दोस्तों यह वरण चोदरी एंड संस अजादपूर डी 114 नंबर दुकान से जानते हैं यहां का आज का निम्बू का होलसेल प्राइज हाँ जी सर जी बोली आज के निम्बू के क्या का रेट है वैसे तो आपकी दुकान पे बोली चल रही तो जानते हैं पचीस रुपे से 35 रुपए किलो, बढ़िया का है कि ये गुजरात राजगोट, वह जन्+. जे ये सारे मिक्चर करनाट ऐक, गुजरात, ये पुना, महराश्ठ, ये सारा मिक्चर रेट है, यह अधे जी आज के जो सबसे बड़े निम्बू के होल सेलर हैं दुकान के तो इन से आज का यह निम्बू का रेट दन्यवा सर जी आपका बहुत-बहुत है करें दोस्तों अब पहुंचे के हैं लहसुन मंदी में जानते हैं आज के यहां के लह सुन के ताजा भाव क्या कुछ रेट है को अचल नहीं पड़ावरी चल रहा हुए पर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना आपका अपना दोस्त बिरेंदर सिंग राना